नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Tiwari Jyoti Vastu Tips में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि अगर आप अपने sapne mein do shivling को देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार sapne mein do shivling का देखने का क्या अर्थ होता है, इसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आपने अपने sapne mein do shivling को देखा है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, वैसे तो हम अक्सर अपने sapne mein कोई ना कोई चीज़, वस्तुओं को, मंदिर को, पेड़ पौधों को देख लेते हैं, लेकिन अगर आपने अपने sapne mein एक के बजाय दो शिवलिंग को देखा है तो इसका मतलब यह होता है कि आपके जीवन में चल रही जो भी परेशानियां हैं वह जल्द ही समाप्त होंगी। आपका जीवन सुख शांति से भरपूर रहने वाला है। आपके घर में खुशियां आएंगी। शत्रु अगर आपको परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं तो शत्रु पराजित होंगे। और अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं या किसी बीमारी से परेशान हैं या फिर किसी बात को लेकर आप चिंतित हैं या फिर आपका कोई कार्य है जो अटका हुआ है, पूरा नहीं हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको भगवान शंकर की पूजा आराधना करनी चाहिए, उनके शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए, बेलपत्र चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, ऐसा करने से कोई भी कार्य क्यों ना हो वह पूरा हो जाएगा, जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा और शत्रु भी पराजित होंगे। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय शिव शंभू जय महाकाल लिखकर जरूर बताएं।